लोकतंत्र के मंदिर में आज देश को शर्मिंदगी महसूस हो, ऐसा व्यवहार कांग्रेस, कम्युनिस्ट और ये सभी पार्टियों ने दर्शाया। सर्वदलीय बैठक में ये तय हुआ था कि कोई भी पार्टी, चाहे सत्तारूढ़ पार्टी हो चाहे विपक्ष हो, कोई भी मान्य सदस्य कभी भी पार्टी लेके, प्लेकार्ड लेके सदन के कार्यवाही को बिगाड़ेगा नहीं, सदन में इस प्रकार का व्यवहार नहीं करेगा। उस आज दोनों सदनों में जिस प्रकार से कांग्रेस और उनके मित्र दल कम्युनिस्ट, तृणमूल कांग्रेस, डी एम के आदि ये इंडिया अलायंस के घमंडिया गठबंधन के सदस्यों ने जिस प्रकार का भद्दा व्यवहार सदन के अंदर किया, सदन की कार्रवाई को बार बार डिस्टर्ब करना, डिस्टर्ब करना, व्यवधान पहुंचाना, जिस प्रकार से कई माननीय सदस्यों ने प्लेकार्ड लाके सदन की, सदन के आसन की, पूरे देश की एक प्रकार से अवमानना करी, जिस प्रकार के व्यवहार से ये लोकतंत्र के मंदिर में आज देश को शर्मिंदगी महसूस हो, ऐसा व्यवहार कांग्रेस, कम्युनिस्ट और ये सभी पार्टियों ने दर्शाया, उससे आज पूरा देश बहुत ही दुखद महसूस करता है। दोनों माननीय स्पीकर और माननीय चेयरमैन का आज अपमान किया गया। उनके बार बार आग्रह पर, उनके बार बार अनुरोध पर विपक्ष के नेताओं तक ने उनकी बात नहीं सुनी, वेल में आए, अपनी सीट से निकल के हर प्रकार का व्यवधान किया। और यही नहीं, कई मान्य सदस्य तो प्लेकार्ड लेके, जिसके बारे में माननीय स्पीकर के समक्ष और माननीय चेयरमैन के समक्ष सर्वदलीय बैठक में यह तय हुआ था कि कोई भी पार्टी, चाहे सत्तारूढ़ पार्टी हो चाहे विपक्ष हो, कोई भी मान्य सदस्य कभी भी पार्टी लेके, प्लेकार्ड लेके सदन के कार्यवाही को बिगाड़ेगा नहीं, सदन में इस प्रकार का व्यवहार नहीं करेगा। उसके बावजूद आज कई मान्य सदस्य प्लेकार्ड लेके दोनों हाउस, दोनों सदनों में आए। बार बार अनुरोध किया गया, मान्य सदस्यों को अपील करी गई कि वो अपने सीट पर बैठ के बोले। बार बार अपील किया गया कि प्लेकार्ड लेके ना आए। उसके बावजूद जिस प्रकार का व्यवहार रहा, उसके चलते आज माननीय लोकसभा अध्यक्ष को तैंतीस माननीय सांसदों को सस्पेंड करना पड़ा।
इस सेशन के आखिरी दिन तक, और राज्यसभा में माननीय चौंतीस सांसदों को सस्पेंड करना पड़ा इस सेशन के आखिरी दिन तक, और ग्यारह अन्य सांसदों को सस्पेंड करना पड़ा जब तक कि उनका केस जो प्रिविलेज कमेटी को रेफर हुआ है, प्लेकार्ड लेके आने के कारण, वेल में आने के कारण और व्यवधान करने के कारण, ये जो ग्यारह मेंबर्स हैं उनका केस प्रिविलेज कमेटी को रेफर किया गया है। तो कुल मिला के पैंतालीस मान्य सदस्यों को राज्यसभा में आज सस्पेंड करने का बड़ा ही दुर्भाग्यपूर्ण आज उनके व्यवहार के कारण ये स्थिति उपलब्ध हुई। मैं समझता हूं ये उनकी प्री प्लान्ड स्ट्रैटेजी थी। वो चाहते ही नहीं थे कि हाउस अच्छी तरीके से चले। हाउस में जो बड़े इंपॉर्टेंट लेजिस्लेशन थे, आज तो महिलाओं के आरक्षण का लेजिस्लेशन था लोकसभा में, जिससे जम्मू और कश्मीर और अन्य पौंडीचेरी में तैंतीस प्रतिशत हमारी माता बहनों को आरक्षण देने का बिल राज्यसभा में पारित होना था। ये साफ दर्शाता है कि जब भी कोई ओ बी सी का बिल होता है, जब भी कोई पिछड़े समाज को उनका अधिकार देने का कोई काम होता है, जब भी महिलाओं का सम्मान, नारी शक्ति को आगे बढ़ाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार अच्छे कदम उठाती है, तो कांग्रेस को बड़ी पीड़ा होती है, कम्युनिस्टों को बड़ी पीड़ा होती है। वो नहीं चाहते हैं कि महिलाओं का सम्मान हो, वो नहीं चाहते हैं कि पिछड़ा वर्ग को इस देश में अवसर मिले, वो नहीं चाहते हैं कि कश्मीर में जो आज अमन शांति देखने को मिलती है, जिस प्रकार से आर्थिक विकास कश्मीर में देखने को मिलता है, जिस प्रकार से वैली में आज दो करोड़ से अधिक पर्यटक आते हैं, इस सब से मुझे लगता है राहुल गांधी जी को विशेषकर और कांग्रेस, कम्युनिस्ट और अन्य इंडी गठबंधन, गठबंधिया गठ, घमंडिया गठबंधन के सदस्यों को जो पीड़ा हो रही है उसका आज दर्शक दर, सभी ने दृश्य देखा। ये बहुत दुर्भाग्य की बात है। हम निंदा करते हैं इनके व्यवहार की, जिस प्रकार से इन्होंने सदन में बार बार व्यवधान किया और जिनके कारण भारत की इस लोकतंत्र के मंदिर का अपमान हुआ है, इसकी हम घोर निंदा करते हैं।